तो जिससे भी आप प्रेम करते हो उसे स्वतंत्र छोड़तीजिए क्योंकि स्वतंत्र ताही वो भाव है जो जीव को सबसे अधिक प्रिया है प्रेम सच्चा होगा तो उसे अवश्च समझ में आए तब तक के लिए नीश्वार्थ भाव से प्रेम कीजिए स्वार्थ हट जाएगा तो प्रेम आ ही जाए और मन प्रसंद होकर बोलेगा